नमस्कार दोस्तों आज के लाइफ सेंज देशी नुष्के में हम आपको दो अती उत्क्रस्ट और अधुत घरेलू नुष्कों के बारे में बताएंगे इन में से एक नुष्का आपकी सापसे करिया को बढ़ावा देगा तथा दूसरा नुष्का आपके बड़न के अतिरिक्त वदन को कम करेगा तथा पूरे तौंड एवं पुषवाडे की चर्वी जलाने की प्रक्रिया की सुरुवात करेगा इन नुष्कों का अविस्कार यूरोप के कुछ सबसे प्रतिष्ठित आहार और फोर्सन विसेशग्यों द्वारा किया गया है और आज यूरोप तथा अमेरिका के कई हिस्सों में हजारों लोग इसका लाब उठा रहे हैं और इसके लाबदायक परिनामों से वेच सकित हैं यह सकती साली नुष्कार केवल 48 गंटों के अंदर ही आपको अपने उतकरष्ट और सानदार परिनाम दिखाएगा पहला नुष्का चयाप सई क्रिया को बढ़ावा देने वाले नुष्के को बनाने के लिए आपको पांच अवयवों की आवज सकता होगी नंबर एक नीबू का रस दो चमच नंबर दो काली मिर्च का पाउडर एक चमच नंबर तीन कूटी हुई अधरक एक चमच और नंबर पांच तीन सो मिली लीटर पानी इन सभी अवयवों को एक साथ ब्लंडर में डाल दें सभी चीजें समान रूप से मिल जाने तक अच्सी तरह से मिलाते रहें परिणाम स्वरुप जो मिस्रन मिलेगा इस मिस्रन को रोजाना सुबह भूखे पेट सेवन करें रोजाना काम पर जाने से पहले नास्ता जरूर करें क्योंकि भूखे पेट रहने पर गैस और ऐसी बीटी की समस्या रहने लगती है इसके अलावा घर से बिना नास्ता किये निकलने वाले अधिकतर लोग फास्ट फूड जरूर खाते हैं जो चर्वी बढ़ने का मुख्य कारण होता है दूसरा नुष्का चर्वी और वजन घटाने की फ्रिक्रिया तेज करने वाले नुष्के को बनाने के लिए आपको पांच सीजों की जरूरत पड़ेगी नंबर एक लहसुन के लोंग च्यार नंबर दो च्यार से पांच नद टमाटर नंबर तीन नेम्बू का रस च्यार चमच नंबर च्यार पानी पांच सो मिलिलीटर और नंबर पांच छै से साथ बर्प के क्यूब इन सभी सामग्डियों को मिक्सर में डालें और कुछ देर तक अधिक्तम गती से मिलाएं बस आपका पे तैयार है इस तैयार पे यको पहला पे पीने के आधे घंटे के बार पीना सबसे अच्छा रहता है या फिर दो बहर या रात के भोजन से आधा घंटा पहले इसे आप पी सकते हैं ये दोनों पेज आपको बहुत ही कम समय में अतिरिक्त वजन और वसा से सुटकारा पाने में मदद करेंगे इन दोनों पेज में इस्तेमाल की जाने वाली सामगरी के सकती साली गुणों के कारण आपके समगर स्वास्ट में सुधार होगा इन दोनों पे का मिला दुला प्रभाव आपके सरीर से सारे अप्षिष्ट और विशाक्त पदार्थों को साफ करके पूरे सरीर को सुध कर देंगे। जरूरी अवस्यक निर्देश अपने देनिक भोजन में हरी सबजियां, सलाद और पूरे अनाज का उपभोग करें। बगेर सीनी की ग्रीन टी पियें, दिन में कम से कम आठ ग्लाश पानी जरूर पियें। हलके सारीरिक व्यायाम भी करें और सारीरिक व्यायाम के लिए जरूरी नहीं है कि आप जिम में जाएं। अगर आपके पास जिम में जाने के लिए समय नहीं है तो सारी रिक गती विदियां दूसरे रूप से करें, लिप्ट की बजाई सीडियों का इस्तेमाल करें, और फिस से घर आते समय कुछ देर पैदल चलें, फिर बस पकड़ें, सबजी लेने जाएं, घर के कुछ काम करें, क दोस्तों ये था आज का लाइक चैंज देशी नुश्का, आजा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में सेर भी करें, और अगर वीडियो में आपको कुछ कम लगे तो इन कमियों के बारे में हमें कमेंट के माध्यम से बताएं ताकि हम इसमें और अधिक सुधार ला सकें दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे हर उपयोगी वीडियो आप सबसे पह पर आपने वारद